तुम अपनी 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 घरवाली से रोटी बनवाओ और दलितों को भोजन जिमवाओ तो समरसता आएगी। इसके अलावा समरसता उससे भी नहीं आएगी। समरसता तो इससे आएगी जो हमारे हक है, ईमानदारी से हमें दे दो, ना तुम्हें हमारे घर खाने की जरूरत पड़ेगी, ना हमारे तुम्हारे घर खाने की जरूरत पड़ेगी। हम तुम्हारे बराबर में आके खड़े हो जाएंगे, साथ चाय पिएंगे, साथ बैठेंगे, साथ घूमेंगे। जो प्रोफेसर साहब, जितने प्रोफेसर विश्वविद्यालयों में है, जितने मास्टर कॉलेजों में है, क्या वो सब साथ बैठ के चाय पानी नहीं पीते? क्या चाय साथ बैठ के खाना नहीं खाते हैं? तो समरसता तो अपने आप आ जाएगी। तुम हमारी नौकरियां, हमारे अधिकार हमें दे दो। हम क्या मांग रहे हैं इनसे साहब? और हमें हमें क्यों समर्थन नहीं मिल रहा? आरक्षित वर्ग के सांसदों, पिछड़े वर्ग के सांसदों, विधायकों का समर्थन क्यों नहीं मिल रहा? मैं अपने साथी जो अभी यह समर्थन देके गए, अपने हैदराबाद से जो साथी आए थे, विधायक पूर्व विधायक आए थे रामकृष्ण जी, जो ऑल इंडिया बैकवर्ड कन्फेडरेशन के अध्यक्ष थे, वो साथी जो यहाँ समर्थन देके गए उसका हम स्वागत करते हैं। परंतु विधानमंडलों के अंदर और लोकसभा के अंदर क्यों हमें सत्ताधारी पार्टी या विपक्ष पार्टी या अपना दल या कोई गैर दल समर्थन क्यों हमारे मुद्दों पे नहीं कर रहा है? ये विचारणीय विषय है। क्यों एक सौ इकतीस सांसद और पांच जो सामान्य सीटों से जीत कर गए हैं, एक सौ छत्तीस सांसद क्यों शेड्यूल कास्ट के, क्यों शेड्यूल ट्राइब के सांसद पार्लियामेंट के अंदर हमें समर्थन हमारी इन मांगों का कर रहे हैं? क्यों हमारे बड़े नेता समर्थन क्यों नहीं कर रहे हैं? ये विचारणीय विषय है। साथियों, हमें हमारी मांगे सच्ची हैं, हमारी मांगे अच्छी है, हमारी मांगे संवैधानिक है, मौलिक है, इसलिए उनको समर्थन ये सरकारें, सरकार के दल और विपक्षी दल, सांसद और विधायक नहीं कर रहे हैं। अपना अपने लोग भी इस, इस आंदोलन का समर्थन नहीं कर रहे हैं। हम अगर आरक्षण का कानून बनाने की बात कर रहे हैं इस मुल्क में, हम क्या गलत कर रहे हैं? कोई एक साथी हमें यहाँ आके बता दे, पार्लियामेंट में बैठा हुआ एक सांसद कोई आकर के बता दे, अपर कास्ट का कोई सांसद बता दे, शेड्यूल कास्ट का कोई सांसद बता दे, पिछड़ी जात का कोई सांसद बता दे कि अगर हम आरक्षण कानून बनाने की बात कर रहे हैं तो हम क्या गलत कर रहे हैं।
परंतु समर्थन क्यों नहीं, इस पे विचार करना होगा। अगर हम प्रोन्नतियों में यानी कि शीर्ष पदों तक यानी कि शीर्ष पदों तक अगर एस सी बी सी के समानुपाती आरक्षण की मांग कर रहे हैं, रिजर्वेशन इन प्रमोशन की मांग कर रहे हैं, तो हम क्या गलत कर रहे हैं? क्या हमारे समाजों को इस बात के लिए अभिशप्त कर दिया गया है कि हमारे समाज के लोग चतुर्थ श्रेणी का ही काम करेंगे, नालियां ही साफ करेंगे, फाइलें ही उठा के देंगे? क्या हमारे लोग अधिकारी की कुर्सी में बैठने के योग्य नहीं है? क्या उन्हें वहां नहीं बैठने देना चाहिए? क्या एस एस पी डी एम नहीं बनना चाहिए? क्या चीफ इंजीनियर नहीं बनना चाहिए? क्या चीफ मेडिकल ऑफिसर नहीं बनना चाहिए? ये हमें छोटे पदों पर तो बर्दाश्त कर पा रहे हैं, इसीलिए उन्हें इस मुल्क के अंदर इन्होंने आरक्षण, प्रोन्नतियों में आरक्षण का विरोध किया और यहाँ तक कई राज्यों में डिमोशन भी किया। उत्तर प्रदेश में लाखों कर्मचारियों का डिमोशन किया गया। ये मोदी के संरक्षण में सारा खेल हो रहा है, ये मोदी करवा रहे हैं। और मोदी को जब तक साल उन्नीस के चुनाव में बेदखल नहीं किया जाएगा और उसके उसके भ्रम को नहीं तोड़ा जाएगा, तब तक हमारा कुछ भी बचने वाला नहीं है। इस बात पे ध्यान देना है। मित्रों, अगर हम इस मुल्क में न्यायपालिकाओं में आरक्षण की मांग कर रहे हैं, पिछड़ों के प्रतिनिधित्व की बात कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में मुस्लिम जजों की बात कर रहे हैं, एस सी एस टी के जजों की बात कर रहे हैं, तो हम कौन सा अपराध कर रहे हैं? क्या हम कुछ गलत कर रहे हैं? साथियों, आप मुझे बताओ, क्या हमारा हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जज नहीं होने चाहिए? क्या S C B C backward minority के जज हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में नहीं होने चाहिए? डिस्ट्रिक्ट जज की कुर्सी पे क्या शेड्यूल कास्ट का जज नहीं बैठना चाहिए? क्या ऐसा आप समर्थन करते हैं? होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो हम क्या गलत कर रहे हैं? हम इस मुल्क में समान शिक्षा कानून की बात कर रहे हैं, तो हम क्या गलत कर रहे हैं? मैं सैल्यूट करता हूं छत्तीसगढ़ के दो अधिकारियों की, एक कलेक्टर है उनमें मंदसौर के कलेक्टर, बलरामपुर के कलेक्टर छत्तीसगढ़ में, और दूसरे एक एस एस पी हैं जिन्होंने प्राइमरी पाठशाला में अपने बच्चों के दाखिले कराए हैं। उन बहादुर अधिकारियों के लिए जोरदार तालियां। मैं चाहूंगा कि उन बहादुर अधिकारियों को अतिरिक्त प्रमोशन दिया जाए और उनको शिक्षा नीति के क्षेत्र में लगाया जाए, जिससे इस देश की शिक्षा का मामला सही हो सके। इस देश की शिक्षा के द्वार एस सी बी सी के लिए सदा सदा के लिए बंद कर दिए जा रहे हैं। ऐसी शिक्षा लाई जा रही है। मैं प्राथमिक शिक्षक प्राथमिक शिक्षा का बताना चाहता हूं, पूरी मुल्क के अंदर अभी उत्तराखंड के अंदर एक नया मॉडल निकाला गया है कि प्राथमिक स्कूलों में साफ पढ़ाई नहीं हो रही है, प्राथमिक स्कूलों का इंतजाम बदलना चाहिए, प्राथमिक स्कूलों का सिस्टम बदलना चाहिए। तो प्राथमिक स्कूलों को ये लोग निजी क्षेत्र में देने जा रहे हैं। ट्रिपल पी मॉडल के ऊपर शिक्षा पद्धति इस देश की चालू होने वाली है। जो जो बेकारे स्कूल हैं, जिनको बेकारों की शरण में रख सूची में रखा गया है, वो बेकारे स्कूल सदा सदा के लिए बंद हो जाएंगे। उनमें या तो गाय बंधेगी या कोई गौशाला खुल जाएगी, और जो स्कूल चल सकते हैं उनको किसी पूंजीपति को दे दिया जाएगा। पूरे के पूरे जिले, पूरे के पूरे राज्य के प्राथमिक स्कूल और उसकी लैंड और उसका भवन इस देश के पूंजीपतियों को दे दिया जाएगा। ये होने वाला है प्राथमिक शिक्षा के साथ। विश्वविद्यालयों की शिक्षा पहले ही बंद कर दी गई है। रोहित वेमुला की हत्या इस बात का गवाह है कि शेड्यूल कास्ट के लड़के, पिछड़ी जात के लड़के ऊंची शिक्षा हासिल ना कर सके। ये हैदराबाद की यूनिवर्सिटी के अंदर स्थापित हो चुका है। दलितों के छात्रों का उत्पीड़न, पिछड़ों के छात्रों का उत्पीड़न जिस प्रकार से हो रहा है, और सभी विश्वविद्यालयों में जिस प्रकार से घुटे हुए आर एस एस के आर एस एस के वी सी लगाए जा रहे हैं, वो बहुत शर्मनाक और बहुत ही खराब बात है। आप वर्ग विशेष के, संगठन विशेष के और वी सी अगर विश्वविद्यालयों में लगाओगे तो इसका मतलब वो आप आपके निजी एजेंडे पे काम करेंगे। विश्वविद्यालयों में शेड्यूल कास्ट और पिछड़ी जात के बच्चे पी एच डी हासिल नहीं कर सकेंगे। क्या उस काम के लिए आपने लगाया है, या आपने इतिहास बदलने के लिए लगाया है, या आपने कुछ और नई व्यवस्था बनाने के लिए लगाया है? आपकी नीयत पे शक होता है। आपने जो ये जावड़ेकर को लगाया है, जब से मंत्री बनाया है, ये जावड़ेकर शिक्षा मंत्री देश का जब से आया है तब से ये नई नई चीजें पैदा कर रहा है। इसने विश्वविद्यालयों में इसने विश्वविद्यालयों के अंदर घोर अनुशासन पैदा कर दिया है और विश्वविद्यालयों के अंदर शिक्षा नीति बदल दी है, प्राइमरी Education की नीति बदल दी है। इसका हम घोर विरोध करेंगे। हम इस देश के अंदर समान शिक्षा के पायक हैं। इस देश में राष्ट्रपति हो या इस देश में राष्ट्रपति हो या मजदूर की संतान, सबकी शिक्षा एक समान। इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। क्या गलत काम कर रहे हैं? अभी तेलंगाना का साथी विधायक हमारा बता के गया कि वहां कक्षा एक से लेकर के कक्षा बारह तक के बारह लाख छात्र जो है बोर्डिंग स्कूलों में पढ़ रहे हैं। सबको छात्रवृत्तियां दी जा रही है, सबको छात्रावास दिए जा रहे हैं, free education, free boarding, free फ्री स्कूलिंग दी जा रही है, परंतु वो उत्तर प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड, मध्य प्रदेश में क्यों नहीं हो सकता है? इसका मतलब यहाँ बीजेपी रूल्ड जो सरकारें हैं वो एस सी बी सी के छात्रों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। इन्होंने एस सी के छात्रों के, बी सी के छात्रों के वजीफे बंद कर दिए हैं, इन्होंने फीस प्रतिपूर्ति बंद कर दी है। और इन्होंने क्या किया है, इस बार इस बार के बजट का अजूबा देखो। इस बार के बजट में जो मोदी ने जो अजूबा खिलाया है, जो अजूबा किया है, तो क्या अजूबा किया है कि इस बार उन्होंने स्पेशल पिछले तीन साल से जो बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार करोड़ की कटौती स्पेशल कंपोनेंट प्लान में कर रहे थे, इस बार उन्होंने पूरा का पूरा स्पेशल कंपोनेंट प्लान ही गायब कर दिया है। क्यों मैं भारती जी सही कह रहा हूं? अगर मेरी सूचना सही है? भारती जी आंकड़ों के जानकार हैं और बजट के ऊपर उनका काफी दखल है, इसलिए मैंने उनकी सहमति ली है। मेरे पास पक्की सूचना है, मैंने बजट पे सरसरी नजर डाली थी, स्पेशल कंपोनेंट प्लान का साठ हजार करोड़ रुपया जो इस देश के गरीब आदिवासियों और अनुसूचित जातियों, पिछड़ी जातियों पे खर्च होना था, वो साठ हजार करोड़ रुपया मोदी सरकार टकार गई हमारा। हमें शर्म है मोदी सरकार के ऊपर, हमें शर्म है मोदी सरकार के ऊपर। तो जो सरकार निकम्मी है
सरकार बदलनी है,
जो सरकार निकम्मी है
वो सरकार बदलनी है।
मोदी सरकार होश में आओ,
होश में आओ, होश में आओ,
मोदी सरकार होश में आओ,
होश में आओ, होश में आओ।
तो ये होश में तो नहीं आएंगे, क्योंकि गद्दी में बैठे हुए व्यक्ति का दिमाग खराब होता है, बहुत गुमराह, मगरूर, बहुत ज्यादा जाने क्या क्या बीमारियां उसको हो जाती हैं। तो ये दिमाग तो इनके ठीक नहीं होंगे, दिमाग तो इनके आप करेंगे ठीक, ये देश की जनता करेगी ठीक।
तख्त बदल दो, ताज बदल दो,
नोटबंदी,
तख्त बदल दो, ताज बदल दो।
नहीं
आरक्षण की बात करेगा,
साथियों, वो कह रहे हैं कि तख्त बदल दो, ताज बदल दो, बेईमानों का राज बदल दो।
का राज बदल दो,
तख्त बदल दो, ताज बदल दो,
बेईमानों का राज बदल दो,
तख्त बदल दो, ताज बदल दो,
बेईमानों का राज बदल दो,
तख्त बदल दो, ताज बदल दो,
बेईमानों का राज बदल दो।
तो भैया राज बदली तो आप करेंगे, मोदी के वश में नहीं है राज में बने रहना। तो बदलने का काम आप करेंगे साल उन्नीस में। मुझे लोग बता रहे हैं कि साल उन्नीस की क्या बात कर रहे हैं सर आप, साल उन्नीस में तो वो चार सौ का आंकड़ा बैठा के बैठे हैं। तो भाई क्या वास्तव में चार सौ का आंकड़ा बैठा हुआ है क्या? तो अगर भाई चार सौ का आंकड़ा बैठा हुआ है तो फिर ये तख्त बदल दो, ताज बदल दो, बेईमानों का राज बदल दो, इस नारे को वापस करो, इस नारे को मुझे वापस दे दो, मैं वक्त पे इस्तेमाल कर लूंगा, बेकार क्यों करना।
आरपी सिंह संघर्ष करो, हम आपके साथ हैं। आरपी सिंह संघर्ष करो।
मित्रों, ये जो तीन सौ आई ए एस हटाए हैं बैकवर्ड समाज के, ये जो स्पेशल कंपोनेंट प्लान का साठ हजार करोड़ रुपया रोका है, ये जो विश्वविद्यालयों में एस सी बी सी का आरक्षण बंद किया है, ये जो शिक्षा पे कुठाराघात हो रहा है, ये जो रेलवे का निजीकरण कायाकल्प के नाम पे हो रहा है और पिछड़ों का आरक्षण खत्म किया जा रहा है, इसे पिछड़ी जातियों के बीच जाकर बताओ रामकृष्ण मौर्य जी, बताओ इसको पूरण सिंह जी, ये पिछड़ी जातों के बीच जाकर के बताओ, पिछड़े वर्गों के बीच। हम भाई अगर नहीं बताएंगे पिछड़ी जात के लोगों को, अनुसूचित जात के लोगों को, तो भाई एक चीज उनके लिए उन्होंने कर दी है, उसी के ऊपर साल सत्रह वो साल उन्नीस वो फतेह कर लेंगे। उन्होंने रामनाथ कोविंद अनुसूचित जाति से राष्ट्रपति बना दिया है। भाई पहले तो रामनाथ कोविंद जी को मैं बधाई देता हूं, वो राष्ट्रपति बन गए हैं, दूसरे दलित राष्ट्रपति। तो इन दलित राष्ट्रपति को हमारा ये पहला ज्ञापन जाएगा। मेरा निवेदन है राष्ट्रपति महोदय से, महामहिम से, बड़े सम्मान और अदब के साथ कि उसमें हमारी पंद्रह सूत्री मांग पत्र आपके पास एक घंटे के अंदर पहुंच रहा है, तो, तो हम पैदल दौड़ के आ जाए रायसीना हिल तक, हमारे पांच जवान दौड़ के आप तक पहुंच जाएंगे, परंतु आप समय नहीं दोगे, हमारा ज्ञापन आप तक पहुंचेगा। महामहिम राष्ट्रपति जी, आप अनुसूचित जातियों से आए हो, बताए गए हो, तो अगर आप आए हो और वास्तव में हो अनुसूचित जातियों से और आप हमारी पीड़ाओं से वाकिफ हो, तो भाई आप हमारी इस पंद्रह सूत्री मांग पत्र के ऊपर इस मोदी सरकार को कुछ करने के लिए मजबूर जरूर करना।
तो मित्रों, राष्ट्रपति जी जो करेंगे सो करेंगे, उन्होंने कर दिया है, आपका राष्ट्रपति बिठा दिया है, इससे ज्यादा क्या चाहिए आपको? तो साल उन्नीस में चार सौ पक्की, अरे देखो भाई, इससे बड़ा पद और भारत में क्या है? इससे बड़ा पद कोई दूसरा है नहीं। हमने अनुसूचित जातियों का गौरव बढ़ाया है, सम्मान बढ़ाया है। कांग्रेस पार्टी हमेशा विरोध करती है, परंतु हमने ही सम्मान बढ़ाया है और हमने श्री रामनाथ कोविंद जी को अनुसूचित जाति से ला करके पांच सौ कमरों के भवन में बैठा दिया है रायसीना हिल के ऊपर। तो भाई, और इससे ज्यादा आप हमसे क्या चाहते हो? वेंकैया नायडू, वेंकैया नायडू को भी हम बधाई देते हैं, भाई वो उपराष्ट्रपति बन गए। अब मुझे ये पता नहीं वो पिछड़ी जात के हैं क्या है, तो भाई हाँ?
ब्राह्मण ब्राह्मण है।
अच्छा, तो पिछड़ों को भी वो पिछड़ों को बहुत बातें बताएंगे, पिछड़ों के बीच जाकर के कंफ्यूज कर देंगे। देखो आंध्र प्रदेश में एक जाति होती है नायडू, नायडू होते हैं पिछड़े, और हमने पिछड़ों का राष्ट्र उपराष्ट्रपति बना दिया, अगली दफे उसे राष्ट्रपति बनाएंगे। चार सौ पक्की। अब ना तो दलितों को कुछ चाहिए और ना पिछड़ों को कुछ चाहिए। मोदी जी आपने हमारे राष्ट्रपति बना दिए, उपराष्ट्रपति बना दिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। और ये रखी हमारी वोट, पूरे कुनबे की वोट, पूरे गांव की वोट, और तुम सारी ले जाओ। तो चार सौ पक्की हो जाएंगी कि नहीं हो जाएंगी? ये मत होने देना, ये मत होने देना। साल सत्रह में होने दिया इस देश के दलित और पिछड़ों ने, साल चौदह में होने दिया, साल सत्रह में होने दिया। अब दुष्परिणाम भुगतो, अब दुष्परिणाम भुगतो। और वो कहते हैं सदियों ने खता की थी, सॉरी लम्हों ने खता की थी, सदियों ने सजा पाई। ये जो एक लम्हे की खता हमारा समाज करता है, एक लम्हा लगता है बटन दबाने में, ये जो एक लम्हे की।